हेलो किसान भाइयों, एक बार फिर से स्वागत है आपका MD agro kisan पर। तो आज बात करेंगे कि पशुओं में होने वाले प्रमुख रोग थनैला रोग, जिसको mastitis और टॉन्सिल डिजीज़ बोलते हैं, जो पशुओं के लिए बहुत ही घातक रोग है। तो इस रोग को किस तरह से आप अपने घर पर ही प्राथमिक स्तर पर नियंत्रित कर सकते हैं, क्योंकि ये रोग होने के बाद पशु बहुत ही बुरी तरह से दूध प्रभावित होता है और पशुपालक को भी बहुत हानि उठानी पड़ती है। और इसको, इसकी जो अंग्रेज़ी दवाएं हैं वो बहुत महंगी है, जो पशुपालक को बहुत महंगी पड़ती है। तो आप अपने स्तर पर ही, प्राथमिक स्तर पर ही इस रोग को कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। तो इस रोग, ये जो रोग है किन पशुओं को विशेषकर होता है, तो ये उन पशुओं को होता है जिन जो ज़्यादा पशु, जो ज़्यादा दूध देते हैं, जो पशु जैसे जो जर्सी है, होलिस्टिन है, जो साहिवाल है, ये जो जातियां हैं, जो गायों की जो प्रमुख जातियां हैं, इनमें यह बीमारी ज़्यादातर देखी गई है, क्योंकि ये जातियां विदेशी जातियां हैं और ये भारतीय मौसम में इतनी जल्दी ढल नहीं पाती है, इसलिए ये बीमारियां इन पर ज़्यादा हावी होती है और ये इन बीमारियों के प्रति बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील होती है। तो इन गायों को में यह रोग विशेषकर ज़्यादा देखा गया है और ये गायें इन रोगों से बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित होती है और उनका दूध ही बहुत ही निचले स्तर पर आ जाता है। तो इस रोग का जो प्रमुख लक्षण है वो क्या है, तो आइए मैं बता देता हूँ कि इस रोग का प्रमुख लक्षण क्या है। जैसा कि किसान भाइयों आप देख सकते हैं कि थनैला रोग में क्या होता है कि जो थन है, आप जैसे कि थन देख रहे हैं, इसमें थन में क्या होता है कि थन कड़क हो जाता है और इसमें जो दूध है, दूध की जगह पानी आने लगता है, खून आने लगता है। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसमें क्या होता है कि ये जो थन है ये पूरी तरह लाल हो जाता है और पशु अपनी टांगें फेंकता है। और दूसरी बात इसमें क्या होता है कि ये दूसरे थनों की अपेक्षा गर्म हो जाता है। ये थनैला रोग के प्रमुख लक्षण हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो आप इस तरह से इनकी पहचान कर सकते हैं कि थनैला रोग कैसा होता है।
किसान भाइयों, आपको नीम के पत्ते गर्म करना है और इसी पानी से थनों को धोना है।
आपके सामने आपको दिख रहा है ये जो नीम का पेड़ है, इसकी टहनियाँ आपको लेनी है और इसकी छाल उतारनी है, और छाल ज़्यादा नहीं उतारनी, आपको 50 ग्राम लेनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं किसान भाइयों, बहुत ही ज़बरदस्त ढंग से यह थनैला रोग जो पशुओं को हो जाता है उसमें इस छाल का बड़ा महत्व है। जैसा कि आप पेड़ सामने देख सकते हैं, इसी पेड़ की छाल आपको लेनी है। इसको नीम बोलते हैं, जो भारतवर्ष में, पूरे भारतवर्ष में पाया जाता है। जैसा कि किसान भाइयों मेरे हाथ में देख सक-, देख सकते हैं आप, ये नीम की टहनी है। नीम की टहनी की इस तरह से आपको छाल उतार लेनी है। ये छाल बहुत ही उपयोगी है और बहुत ही शानदार तरीके से पशु के जो थनैला रोग होता है उसमें यह छाल का बड़ा महत्व है। ये छाल उसमें बहुत बढ़िया काम करेगी। तो किसान भाइयों, आपको ऐसा करना है कि इस तरह से आपकी जो छोटी मोटी डालियाँ हैं वो निकाल लेनी है और उसको इस तरह से किसी भी धारदार जो हथियार है, आपका हंसिया है या चाकू है, उससे इस तरह से आपको ये जो आप छाल देख रहे हैं, इसे छाल नहीं लेनी है और इसमें आपको दो चीज़ें मिक्स करनी है। जो कौन से वो दो दो चीज़ें हैं मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, इसमें दो चीज़ें ऐड करनी है आपको। एक पहली चीज़ जो लेनी है वो आपको लेनी है काली मिर्च। काली मिर्च लेनी है आपको कम से कम 25 से 30 ग्राम। 30 ग्राम काली मिर्च ले लें और उसके साथ में आपको लेना है हल्दी। हल्दी एंटीबायोटिक गुण के लिए बहुत ही ज़बरदस्त काम कर करती है। पशु के शरीर में, रक्त संचार में और ये जो थनैला रोग में है, इसमें विशेषकर इस हल्दी का बहुत बड़ा रोल होगा। तो आपको क्या करना है, ये जो छाल है, नीम की छाल, नीम की छाल को अच्छा सा बारीक कर लेना है, उसमें दो जो दोनों चीज़ों को ऐड कर लेना है, तीनों को अच्छा मिक्स कर लेना है और इनको पशु के आगे रख देना है। अगर पशु नहीं खाता है तो आप इसमें गेहूं का दलिया मिला सकते हैं या इसमें गुड़ मिला सकते हैं, जिससे पशु इसको अच्छी तरह से खा लेगा। उससे यह होगा कि अगर आप इसे इस खुराक को दो दिन से दे देते हैं तो आप देखेंगे कि आपके थनैला रोग में पशु के निश्चित तौर से काफ़ी हद तक आराम हो जाएगा। तो ये काम आपको ज़रूर करना है, तो ये काम आप ज़रूर कर लें। तो किसान भाइयों, आपको क्या क्या करना है कि इस नीम के पानी से इन थन को धो लेना है। उससे क्या होगा कि इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं नीम के पानी में, तो ये काम आपको अवश्य कर लेना है, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपके पशु के बिल्कुल थनैला रोग लगने की संभावना न के बराबर रह जाएगी। तो नीम का पानी बहुत ही आवश्यक है। तो आप अगर दूध निकालते समय या फिर दूध निकालने के बाद भी आप इस पानी का ज़रूर उपयोग करें, तो ये बहुत ही।